नमस्ते, घरपे यार हम घरपेडी गुनाएंगे रंगी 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 आइस गोड़, हमने लिए है दो कटोरी शकर, अब हम ये दो कटोरी शकर में तीन कटोरी पानी दालेंगे, और इससे गरम नहीं करना है, शकर पानी में गुले उतना ही, हमें मिक्स करना है, हमने यहां लिए है ओरेंज मेंगो और रोज हम इसके साथ में और दूसरे चोकलेट वैनिला अलग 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 फ्लेवर के इसेंस ले सकते हैं अबर आपके पास साचा हो आइस होले का तो यृ उसमें जमा सकते हैं अगर आपके आस नहीं है तो यह चाय के जो डिस्पोजल है, हम इसमें जमाएंगे, और यह स्टीक ओनली है हमने, आस्क्रिम स्टीक, देखिए हमारी शकर पुरी तरब से घुल चुकी है, अब हम इसे तीन फ्लेवर लिए हमने इसे तीन बावल में, इसे थोड़ा थोड़ा ले लेंगे, ताकि हम तीन वाला वाला कलर इसमें मिक्स कर सके, देखिए हमने ओरेंज इसेंस लिया है, यह हमने आदा चमच लिया है, इसी तरह हम सब बावल में यह मिक्स करेंगे, देखिए इस तरह के से हमने तीनों भी कलर मिक्स कर लिए, अब हम साच्या हो तो साच्य में नहीं, तो हम यह दाल के इसे फ्रीजर में रख देना हैं बहुत ही आसान तरीके से हम घर में यह आइस गोला बना सकते हैं अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप देख सके अब हम इसे चार से पांच घंटे फ्रीजर में रखेंगे सेट करने के लिए देखिए हमारा यह आइस गोला प्रेडी है